हेलो गईज, डिजाइन चोटेचल में आप सबीकर स्वाकत है, मैं हूँ आपका इंस्ट्रक्टर अनुकुल कुमार, यहाँ पर आपके लिए और नई वीडियो लेके रहा हूँ, जिसमें आपको मैं सिखाने वाला हूँ, कुछ नए इंपोर्टिंग पॉइंट, आपका एक स मैंने प्लागिन्स के बारे में बताए हैं, वो सारे की सारे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक बल जाएगा, आप यह कमेंट जरू करना कि आपको इन पाचों पॉइंट में से कौन से सबसे ज़्यादा बहतरी लगा, तो चलिए आज का यहाँ पर वीडियो यहाँ यहाँ पर इसका लिंक अगें डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाएगे डाउलोड के जेरी डाउनोड करने के बाद यहाँ पर एक्स्टेंशन में पार आना में इसको प्लिक करके रिए आपका काम हो चुका, यहाँ पर अब पार ही है कैसे उसको उसको आं करना है, जै अब यहां पर extension पर मेरे को जाना है, smooth zoom पर जाना है, simply मैं इसको enable करूँगा and guys यहां पर options पर जाओंगा और जो मैंने particular settings कर रखी है, वो same आपको कर देनी है, अब अगर मैं यहां पर scroll wheel को use करूँगा, यहां पर आपका experience बहुत ही जादा कमाल का हो जाएगा, यह था point number one, अब यहां पर point number two पर चलते हैं, यहां पर point number two है shortcut create करना, बट guys यहां पर message आपको दो मैं बोलूगा, ज्यादा required नहीं है, दो important shortcut जो आपको create कर लेने चाहिए, सबसे पहला यहां पर hide और unhide वाला, यहां पर hide तो हम यहां पर कर देते हैं right click करके, बट अगर आपको unhide करना होता है, तो उसके लिए जाना पड़ता है, edit में unhide पर देन, यहां पर last पर click करते हो, जिससे कि particular last वाला है, वो यहां पर unhide हो जाए, तो काफी time ऐसा होता है, माल लिजे कि यह दोनों box ऐसा सकते हैं, then यहां पर मैं कुछ भी draw कर सकता हूं इस पर right, but guys अगर यहां पर yes आपको unhide करना है, तो इतने long process पर जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, तो यहां पर directly आप n click कर सकते हो, अब यह n आपका भी shortcut नहीं होगा, कैसे create करते हैं, आइए समझते हैं, simply आपको जाना ह होगा, windows पर, and यहां पर preferences पर जाएंगे, preferences पर जाने के बाद, simply यहां पर आपको करना होगा, type hide, ठीक है, अब यहां पर hide क्लिक करोगे, तो यहां पर देखिए, आपके पास लिखा हुआ है, hide, sorry, unhide all, unhide last, unhide selected, right, so guys यहां पर, आप last वाली को select करेंगे, और यहां पर add shortcut पर आप अपना shortcut enter करोगे, और hit ok कर दोगे, right, अब यहां पर एक और मैं कमाल कर shortcut बताने वाला हूँ, जो आपको कर लेना चाहिए, that is, hide rest of model, yes, आपको यह option मिलता है, view के अंदर, यहां पर आपको जाना होगा, component edit के अंदर, hide rest of model, जब यहां पर किसी भी group को आप ऐसा click करते हो, तो जैसे देख सकते हूँ, चारों तरफ में काम करना कितना easy हो जाता है, right, उसी तरीके सा, अगर मैं component के अंदर दिखाओ, तो देखें, यहां पर जो similar components है, वो आपको देखने को बिल जाते हैं, अगर आपको किसी भी आप एक change करोगे, तो वो सब में हो जाता है, but कभ करने के लिए तो चाहिए न, आपको object, और यहां पर बार-बार काफी off लगता है, कि view पर जाहिए, बार-बार आप यहां पर component edit पर जा रहे हो, यहां पर click कर रहे हो, बहुत off है, right, so यहां पर मैं आपको यह सजिस्ट करूँगा, कि आप यहां पर कुछ इस तरीके से इसको use कर रहे, ठीक है, so यहां पर आपको यह समझ में आगया होगा कि कैसे हम इसका use करेंगा, और यह क्यों इतना important है, so yes, यहां पर इसका shortcut again बनाना है, तो जैसे आपने देखा, यहां पर इसका नाम क्या है, hide rest of model, right, simply हमें यहां पर window पर जाना है, preferences पर जाना होगा, shortcut पर और य कर देंगे, and according to me guys, यहां पर Y और N जो में ने बताया, यह most important है, आप इसको जरूर कर लें, ठीक है, so यहां पर आपको समझ में आगया होगा, actual में, यह दो important points, बताना जरूर आपको इन पांचों में से कौन सा best लगता है, अब यहां पर आपके लिए एक और धंबाल plugin है, that is, AMS का window setting, again, link आपको description में मिल जाएगी, यहां पर आप extension store को भी download कर सकते हो, अगर आप again, दुबारा और time save करना चाते हो, और time कैसे save, मतलब आप website पर जाते हो, download करते हो, फिर यहां पर window में आकर, वहां पर extension manager पर जाओगे, install पर क्लिक करोगे, ही टोक्य करोगे, बला बला यहां पर आपके लिए बहुत ही काम असान कर दिया मैंने, simply आपको search पर ऐसा click करने का है, and यहां पर वो particular plugin डालना होगा, नाम उसका simply, ठीक है, so यहां पर window setting में लिखूँँगा, hit enter करूँगा, और आपके सामने यहां पर AMS window setting आ रहा है, simply आप इसको download कर लेंगे, चले इस experience के लिए आपको full screen कर लेना चाहिए, so यह दिखने में कुछ इस तरीके का window setting की तरह दिखता है, यहां पर अकर आप यह setting देखना चाहते हैं, तो install करने के बाद, आप यहां पर window पर जाओगे, setting के अंदर जाओगे, तो भी यह सारे options आपको देखने को मलते हैं, but जब हमार पास यह toggle आई रहे, तो हम इतना क्यों सर खपाए, तो guys यहां पर, again window setting पर जाना है, यहां पर सबसे पहले तो 3 mode आते हैं, अभी हम फिलाल normal पर है, यहां पर, sorry, हम maximized पर है, normal पर click करता हूँ, तो यह देख सकते हैं, किस तरीके साब का window हो गया, maximize करता हूँ, तो यह हो गया full screen करूँगा, तो full screen पर अब चले जाएंगे, then इसके बाद यहां पर, आपके पास option है, that is menu, menu बार कौन सा होता है, file, edit, view, camera, जो आपके top पर लिखा होता है, मैं click करूँगा, वो भी काया हो गया, यहां पर लिखा हुआ है, view border, अब यहां पर view border को आप मत करना, कुछ ज्या यहां पर screen bar अगर आप नहीं दिखाना चाहते, तो वो आप यहां पर hide कर सकता, अब यह scene bar क्या होता है, so basically यहां पर, जो सबसे नीचे toggle होगा आपका, वो यहां पर hide हो जाता है, यह देख सकते हैं, यह देख सकते हैं, नीचे वाला जो panel है आपका, जहां पर वीरे लिख है जो भी आप animation create करते हैं, तो वहां पर scenes create होते हैं, वो सारे जो आपके options है, वो यहां पर hide कर जाता है, screen bar से, right, जैसे आप देख सकते हैं, status bar को आप hide करेंगे, तो आप सबसे नीचे देखना है, screen के, sketch up के, तो वहां पर आपके पास, एक tools आते हैं, मतलब कोई भी आप tool यू card नहीं हो, तो यहां पर आप ऐसा click कर सकते हैं, अब guys, यहां पर इस तरीके से आप यहां पर अपनी screen को बढ़ा तो कर लेते हैं, बट यहां पर और बढ़ा करना है, तो default रहे दिख रहा है, simply इसके pin को भी off कर दो, ठीक है, अब काम करके देखना है, यार, मतलब अगर आप option है, reset करेंगे, एक बार में बिल्कुल काम हो गया, अब यहां पर और जादा screen आगर आपको बढ़ा करना है, बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही easy है, window पर जाएंगे, preferences पर जाएंगे, then यहां पर simply workspace को option देखने को मिल जाता है, यहां पर use lot toolset अभी check mark है, simply आप इसको uncheck और यहां पर, जैसे कि आप देख सकते हैं, जितने भी आपके tools थे, वो कितने ज्यादा छोटे हो गया है, यह बड़ा interesting लगता है, मुझे वो तो मैं आपको teach कर रहा हूँ, इसलिए मैं आपको इतने ज्यादा छोटा नहीं करता है, ठीक है, तो guys यहां पर आप जरूर कर ल टीक है, बट वो गलत तरीका होता है, गलत क्यों होता है, यहां पर मैं बताता हूँ, sketchup आपका hang करेगा, कभी कबार आप देखते हो, वो message आ जाता होगा, corrupt हो गया आपका sketchup, आप उससे बचना चाहते हो, यहां पर आप, yes, आदट डाल लेना, zooms का अच्छे से use करने का, य यहां पर देखिए, zoom window दिख रहा है, यह tool, yes, यह tool बहुत कमाल का है, directly अगर मैं इसके मुंडी को zoom करना है, simply ऐसा मैं click करूँगा, यह देखो, आपके window पर आगया, कोई आपको required नहीं है, आपके sketchup hang नहीं होगा, आपके sketchup बंद नहीं होगा, minor सा zoom out करना है, scroll wheel मत use करेए, यहां पर, yes, अगर आपकी file बहुत बड़ी हो जारी है, जो में tricks बता रहा हूँ, same, उसको follow करो, ठीक है, zoom tools को भी use करूँगा, और यह आपका minor zoom के लिए काम आएगा, ठीक है, आपको look around करना है, यहां पर दीके look around है, उसी जगहा पर खड़े होकर, पूरी दुनिया को गोल घूम कर देख लिए, ठीक है, बड़ा मज़ितार है, करके देखना है, और sketchup, yes, मेरा प्यारा best software है, मेरे को बहुत अच्छा लगता है, personally, so guys, अगर आपको भी अच्छा लगता है, तो यह वीडियो जरू लाइक करना, and अपना feedback, यानि कि comment, यानि कौन सा आपको, जो मैंने tricks बताएं, कौन सा सबसे best लगा, वो आप यहाँ पर जरूर मेंशन करना, hopefully guys, आप सभी best होंगे, सही होंगे, and यहाँ पर practice कर रहे होंगे, जब तक के लिए चलते हैं, आज की वीडियो में इतना, so thank you for watching this video, good bye कर दो